आये आपका च्रागत है मेरे इस चैनल में देखे और सिखे दा नीटिंग चैनल में मैं आज आप सबके लिए फिर से एक अंगुठे वाली शॉक्स लिखे आई हूँ यानि मुझे तो यह डिजाइनर शॉक्स हैं पहले से डिजाइन बना के रखा हुआ है और यह डिजाइन म आएगी जब आप सस्क्राइब दवाएंगे तो घंटी आएगी उसे भी दवा दे ताकि मेरी जो भी नई वीडियो में डालू इसका नॉटिफिकेसन आपको सबसे पहले मिलती रहे तो चले वीडियो शुरू करते हैं तो सबसे पहले हम यह जो फंदे हमने डाले हैं यह त 23 फंदे डाले विए तीन के जोड में और इसे हम क्या करना है सबसे पहली रहा हम उल्टी साट से शुरू करेंगे देखि интересно सारे फंदे को हमें उल्टा उल्टा वनना यह इस तरह से हैं पहली रहा कमपलीट करेंगी सारा उल्टा उल्टा अब हम आगए देखें, सेकंड रो, सेकंड रो में हमें सारे फंदे को सीधा बुनना है, इस तरह से सारे फंदे को हम, सारे फंदे को इसे तरह से सीधा बनाएंगे, तो देखें, हम आगए आप बैक साइड, यानि ठर्ड रो, ठर्ड रो में हमें सारे फंदे को उल्टा बु उल्टा उल्टा बुनेंगे इसे तरह से सारे फंदे बुनेंगे और जब हम राइट साइड आएगे यहां हम धागा चेंज करेंगे दूसरा कलर अटेज करेंगे हम इसमें तो चली राइन पूरा कम्प्लीट कर लेते हैं तो देखिए हम आ गए राइट साइड यानि से एक दो और यह तीन फंदे बुनने के बाद देखिए यह एक और यह दो फंदे दिख रहे हैं जो सबसे लास्ट यह वाला फंदा है दूसरा फंदा उसके सबसे नीचे में जाएंगे देखिए एक, दो, तीन यहाँ पे हम इस तरह से जाने के बाद पीछे तरफ से यहिसे बुनेंगे और यह धागा खीच के लाएंगे ऊपर थोड़ासी लंबा लंबा लुम्सरा खीचेंगे इसे और यहाँ से तीन फंदे बुनेंगे एक दो तीन तीनों को सीधा बुनेंगे एक दो और ये पिर उसी तर से करेंगे ये पहला फंदा चोड़के सेकंड फंदे के सबसे लास्ट वाले फंदे में जाना है में इस तरह से स्लाइड डालेंगे पिछे की और से धागा कीच के लाएंगे लंबा सा उसके तीन फंदे एक दो तीन फंदो को हम उल्टा बुन लेंगे एक स्वरी सिधा बुन लेंगे दो और ये तीन आये जो धागा है इसकी उपर से हमें पार कर दना है फिर जीए फंदा छोड़के अग दो और ये तीन और जो ये फंदा है इसके उपर से गिरा देंगे नॉर्मली तीन फंदे बच गए इसे हम सिधा बना लेंगे एक, दो और ये तीन इसी तरह से हमारे ये डिजाइन चलती जाएगी बैक सैट से हमें उल्टा बनाना फिर सीधी तरफ से सीधा फिर उल्टे तरफ से उल्टा तीसरी लाइन कंप्लीट होने के बाद चौथी लाइन हम जब बनाएंगे तब ये धागा हम अट्रेच करेंगे और इससे फिर ये डिजाइन डलेगी देखे चली अब इसका मजनमें में बता देती हूँ आपको कि कैसे बनाना इसे तो मैं दिखाती हूँ आपको ये जो पैर का भागे देखे पैर का जो अंगुठा भागे हमारा ये यहां तक हमें इसकी बुनाई करनी है ये जो है तुम्हें इसकी बता देती हैं लंबाई देखिए साथ इंच तक कि आपकी इसकी लंबाई बुनाईं करनी है सिम्पल सिम्पल यहां तक और उसकी वाद आपको अंगुठा से लेके यहां तक आपको 2-3 इंच और लंबा बनाना है लेकिन मैंने यह पूरा बना के रखा हुआ है तो देखिए इसको नापने का तरीका कैसे है यह जब आप इस तरह से बना ले तो इसे खीच के नापनेंगे हम देखिए इस तरह से खीचने के बाद देखिए जब तरह से आपकी साथ इंस्टा घएगे इस तरह से इसके बाद से हमें यहां तक भर्ण बंग कर देना है आप यहां से हम अंगुठा निकालेंगे आंगुठा निकालने के लिए देखिए अब यहां से हम यह कलर हम नहीं बनाएंगे, हाँ से हम इसे काट देंगे अब हमें यलो से इसकी बुनाई करनी है, यलो से हम अब उठा और उंगलिया बनाएंगे तिहां से हम एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा और यह अठारे फंदे हम रखेंगे उंगली के लिए देगे, एटिन फंदे हम अंगठा के लिए रखेंगे और बाकी बचे फंदे हम यह रखेंगे हम उंगलियों के लिए तो चली तो इस बार में अंगठा यहां बना रहे हैं अब जब अगली बार में बनाऊंगी तो इधर से हम अंगलिये निकालेंगे और अंगठा हमारी इधर होगी देखता है तो चलिए पहले उठा निकाल लेते हैं यहाँ से हम नौर बनी सिधा-सिधा बुनाई करेंगे सिधा उल्टा जैसे हम बुनाई करते हैं पहला फंदा उतारे या तो बुने आपकी मर्जी एक, दू, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नौ, और ये, दस, ग्यार, बार, 13, 14, 15, 16, 17, 18, अब हम इधर भूम जाएंगे, यहां से पहला फंदा हम उतार लेंगे, ताकि सिल्ले में सुविधा हो, इसलिए इस तरह से फंदे उठाए जाते हैं, ताकि किनारे में हमारे लाइन बराबर से दिखें, तो देखें, अब जो ये फंदा है, सारे फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे, इस तरह से, सीधी तरब से सिधा और उल्टे तरब से उल्टा, इसी तरह से करते हैं, अब देखें, हम आगए राइट सारे फंदे को हम सीधा सिधा बनाएंगे, पहला फंदा हम मुतार लेंगे, अब देखिए सारे फंदे को हम सिधा बनाएंगे तो पहला फंदा उतार लेंगे और सारे फंदे को हम सिधा बना लेंगे इस तरह से इस तरह से सिधा बनाएंगे पूरी रो और उसके बाद इस तरह से हमें 15 लाइने हमें कम बनानी है देखिए जो दिखे रहे एक दो हमने अभी बुन लिया है इसी तरह से हमें 15-16 लाइने बनानी है तो चलिए लाइन पूरा करके मैं बताती हूँ आपको तो आए देखे हमारे ये बॉर्डर कुछ इतना कंप्लीट हो गया है अब इसके बाद हम फंदे घटाएंगे तो फंदे घटाने का तरीका क्या है मैं इससे पहरे वीडियो में भी आपको बता चुकिए है चार फंदों को एक साथ हम घटा देंगे इस तरह से एक साथ चार फंदे लेंगे देखे एक दो और ये तीन इसे बैक सेट से में इधर से इसे फंदे घटा देंगे फंदे थोड़ टाइट होते हैं पीशे की और से निकलते नहीं है थोड़ से एक दो और परियास किजिएगा छार फंदे एक साथ निकल गएं आप देखे यहां से आप पूनेंगे अर लास्ट में चार फंदे इसी लाइन में हमें कहाटा देना एक दो भूलनेंगे सारा इस तरह से सारैं सिधा बूनेंगे बाखे की चार फंदे देखिए उसे घटा देंगे इस तरह से इधर से लेंगे इसे चार फंदे घट गए देखिए अब यहां से हम धागा कट कर देंगे अब देखिए जितने भी फंदे हैं हमने इस धागे पर सुई पर रोली है देखिए अब इस तारे फंदे को एके करके हम खोलेंगे इस तरह से सुई पर लेंगे देखिए जितने भी फंदे सब को सुई में उतारना हमें इस तरह से उतार के हमें इस तरह से बंद कर देंगे इसे खीचेंगे चाहिए एक बार और इसमें से अंदर से और पार कर देंगे ताकि यह मुझबती आजाएगी इसमें इसके अंदर से सर फंदे को पार करेंगे फो पार इसमें पार करेंगे जाःगा कि यह हमारे अंगुठा का सेप आगी है इस तरह से इस धागे को हम यहीं छोड़ देंगे अब देखिए यह बाकी फंदे बचे हुए हैं इस सब की बुनाई अब हम यलो कलर से करेंगे तो यहां हम धागा चेंज करेंगे यलो कलर लगाएंगे हैं मिसे इस तरह से और सारी फंदे और सीधा बना लेंगे इसारी फंदो में सीधा बना लेते हैं पहले गाहिए है इस तरह से पहला फंदा उतार लेंगे, सारे फंदे को उल्टा बनाएंगे, इस तरह से, इसी तरह से हमें 5 लाइन कम्लीट करने है, पांच रो देखें एक रो तो हमारा यह सिधा हो गया दूसरा यह ती हो गया बैक साइड फिर करेंगी सीधा फिर उल्टा फिर जो हम पांच भी लाइन पर आएंगे यानि रैट साइड फिर त्रो में उसके बाद हम यहां से फंदे घटाना शुरू करेंगे तो चली चुछ और पांच भी लाइन करके में उसके बाद बताती हूं आपको तो देखें हमारी लाइन कंप्लीट होगी दो से तीन The line मैंने इन तीन लांक स्कालिककिया हूए लाटाने हैं इसलिए मैं करके दिखाती हुँ आपको पहले यहां से मैं 15 फंदे बून लेती हूँ 16 पर मैंने निसान लगाए वाँ तो 15 फंदे हम बूनेंगे पहले यहां तक हम कीज की बुनाई करनी है तो सिधा-सिधा फंदे हम बुनाई कर लेंगे 2 3 4 5 6 साथ आठ नौ दस इक ग्यारव बारव बारव तेरव चौदव और ये पंदरव इसे खोलेंगे हैं विसे देखिए अब ये फंदर जो है और ये फंदर इसे उतारेंगे ये हमारा सोलवा है इसी के साथ जुड़वा और ये बीच का जो एक्स्टर फंदर था इसे भी हम उतारेंगे देखिए और ये फंदर को पहले हम लेंगे ये फंदर इसे चड़ाएंगे इसके वादे फंदा चड़ाएंगे इस तरह से और ये दो फंदा और एक्स्ट्रा जिसमें हमने निशान लगाया था सोला में इसे भी हम लेंगे इस तरह से अब पीछे की और से इन तिन फंदों को एक फंदा कर देंगे मिदा से जब फंदे घुमाएंगे थो ठाइट हो जा इसान लगा देंगे इस तरह से अफ सारी presidency सीधा बना लेंगे और उल्टी साइड हमें कोई फंदे नहीं घटाने है अच्धी दिरू में आएंगे फिर हम 3 फंदे का एक वंदा कर देंगे इसी तरह से हमें चार टाइम फंदे घटाने है तो चलिए मैं चार टाइम फंदे घटा के मैं आपको बताती हूँ इससे पहली वी वीडियो में मैं आपको बता चुकी है इसमें मैं अंगुठे वाली जुराब लेके आई थी उसमें मैं बता दिया है कि किस तरह से अब हर एक दूसरी लाइन पैपी से फंदे घटाएंगे, देखे, चली, ध्यान रहे हैं हमें उल्टी और कोई फंदे नहीं घटाने हैं, हम इधर फंदे नहीं घटाने हैं, हम फंदे इधर ही घटाएंगे और इसकी सेंटर पे, इसे अभी धर का एक फंदा लेंगे और इधर का एक फं कि लाके हम तीन फंदे कां एक फंदा कर देंगे थिए हैं चली में फंदों को सारे मैं घटैтор क मैं दिखा आपको इलिए सबस्यों बने थे हुपोप्टे है तो देखे आपने अर्फ के फंदे सारे घटा लिए जा तैम हम्नें फंदे घटा यह अन्igator का एक फंदा किया लास्ट में मेरे फंदी कितने बच गए एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आर्ट, नो, तस, इग्यारा, बारा, तेरा, चावदा, पंदरा, सोला, सफरा, ठारा, उन्नीस, भीस, ही किस, बाइस, देश, चोविस, पचिस, पचिस पंदे रह गए हैं आप देखें, इस सैट से भी हम उल्टे-उल्टे इसकी बुनाई कर लेंगे, इन सारे फंदों को पहला फंदा मुतार लेंगे, सारे फंदों को हम उल्टा-उल्टा बना लेंगे, फिर सीरी सैट से भी हम सारे फंदों को सिधा बना लेंगे, जब उल्टे सैट आएंगे, तो के बाद दो स्लाय है श्याह हैं कंप्छेट करेंगे इस तरह से सारी पंदेख को में सीधा सिधा बना लेंगे इसी तरह सब्सक्रान को सिधा बना ले जब देखे इधा एक फंदा करते हुए हमें इस फंदे को घटा देंगे तो फंदा का एक फंदा किया इस तरह से इसके उपर वापस चढ़ाएंगे फिर दो फंदो का एक फंदा करेंगे वापस इसमें चढ़ाएंगे फिर दो फंदो का एक फंदा करेंगे वापस इसमें चढ़ाएंगे इसी इससारा से सारा फंदे को मैं बंदो करने को पहले आ भी जा през Tim तो सारे पंदे को हम स्च करेंगे सिल इनगे पहले यह कि-मुठा ज़ा है इससे फैले हम शिरल कि लेते हैं उन इस तार से lowsкое इसके बराबर पर सिलेंगे नहीं तो कलर अलग-अलग हो जाएगी इस तरह से पकड़ेंगे हम इसे और यहां से सिलेंगे इसे इस तरह से सिलना है हमें तो यहां से हम इसकी यहां तक सिलाई कर लेंगे इस तरह से हम बूदे आगा चले यहां तक पहले में सील लेति और इसके आध्याप को दिखाते हूँ तो देंखें यह अंगुठे की शिलाए हमारी हो गई अब इसे हम इस तरह से पल्टेंगे रागी और उल्टे साइट से इस तरह से दोनों साइट को पकड़ते हुए में इसकी बुनाई करेंगे इस तरह से लेंगे से इसकी इस तरह से सिलाई करेंगे इसका धागा लंबा रखे क्योंकि हम इसे नीचे तक सिलाई करनी है इसलिए इस तरह से हम सिल लेंगे तो चली इसे तरह से सिलते हुए हम यहां तक आएंगे यहां से यहां तक सिलना है इसे अब याया तक इसकी सिलाइख कर लिए but फिर यहांसे घुमाते हैं अब इसको में इस तरह से पकड़ेंगे और यहां सिलेंगे कि इस डिजैन को बराबर कर लें कि इस तरह समसी लेंगी से कि अच्छा के इस तरह सो सदया को मिला तरह से निजैन को मिला त्वे अब देखिए हमें क्या करना है तरह यहां से थोड़ों यहां टेश्ट्स कर लेंगी इस तरह से धागा इस तरह से तो यह आपस में इस तरह से जूड़ जाएगी त्यूंद cosmos शर्थ है अब यहां से हम यहां हाफ सिलेंगे हम देखे यह来 है्न ale सिलना है में देखिए हमें यहां से यहां तक सिलेंगे और इधर खुला रखेंगे और इधर भी सिलाइ प्मुल्ड करनी है हमें फिशेबं यहां से यहां तक सिल्के उसके बाद मैं इधर भी वी सीड़ेती है उसके दिखाती कि यह किस तरह से लगए ने के बाद सील्के लेगा दिखाती हूं छल्यथा करके cm मैं आपको अंगोठे वाला जुराब बनके रडी होगे मैं इसे पैन के भी दिखा देती हूँ यह आपका राइड साइड का पैर है और लेफ साइड का आप जब निकालेंगी ता हुठा इदा निकालना है आपको और मैंने आपको वीडियो में समझा दिया तो चली पैन के दिखाती हूँ आपको तो देखिए इस तरह से बनके आएगा आपका यह बहुत ही खुबसत लग है तो चलिए बनाये हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको कैसा लगा फिर मैं कुछ नेयर वीडियो लेकर आती है आपके सामें थैंक यू